सीकर के इदगा है रोड़ पर 7 मई को हुए आपस में मारपीट के मामले को लेकर शुकरवार को जामा मस्जित के बाहर लील गर समाध ने विरोध प्रदर्शन किया सभापती जीवन खा और उनके भतीजे पर जमीन पर कब्जा करने का आरूप लगाते हुए मुस्लिम समाज के सेकड़ों लोगों ने जामा मस्जित के बाहर विरोध प्रदर्शन किया इससे पहले जूमे की नमाज आदा की गई लोगों ने सभापती के खिलाफ जमकर अफ्तार कर लिया इस मामले में कोर्ट ने भी इस बात पर सवाल उठाये था कि पुलिस ने एक तरफा करवाई क्योंकि लोगों का कैना था कि सीकर में ऐसे सैकड़ों मामले हैं जिन में सभावती जीवन खा की और से जमीन हड़ पी गई है उनके भू माफिया भतीजे क्ष पद से हटाया जाए पुलिस सभावती के दबाव में न आकर सही कारवाई करें मामले में पीडित फिदाहु से ने कहा कि सिर्फ उने ही पुलिस ने गिरफतार किया है जबकि सामने वाले पक्ष खुले आम घूम रहे हैं रोड के पास दो दुकान है दो दुकान है घूमाफया वाले आए जो आरिफ खान है उस मेरी पांच नमर की दुकान पर च्छ नमर की दुकान पर कबजा कर लिया उसको कबजा अठाने के लिए पूछ गया तो में उसको बोला भी मेरा कबजा क्यों कर रहो ला जाए क्यों दोबारे हो मेरी जमी तो मेरे से मार पिटाई कर ली सरीय लाठे बाटे लिए इसकदर लाया टरक बगाड़ी बरके बस पुछे हो तो गुंडे लाया या आरिफ खान सवापती का बतीजा है जो भूमाफिया का काम करता है इस से पहले एक यतीम औरत की सवाप करोड की जमीन उसको चार दित तक जेड़ में डाल दिया और कैंसर का मरीज उसका पती उसकी जमीन दावली हड़ब कर ली और मैंने रात ही को एफ आई आर दर्स करवा दी थी मैंने दारा भी लग गई थी उन लोगों ने भी करवा दी उन लोगों या एफ आई आर पे कारवाई हो गई और माली है भारे आर पे कारवाई नहीं मुझे पुलिस ले गई पकड़ गया तब तीस की के पहले ही ले गई मुझे पुलिस पड़कर कर गड़कर मुझे जेड़ में बंद कर दिया को तोरी में जोड़ी वाप और मेरे सुबह से शाम तक बुड़ आदमी से पैरों से चल बोला है उन कोत्वार साब को कि एक तरफाई कारवाई क्यूं एप आड़ दरस्तों मेंने भी कर आई है उनको क्यों नहीं लेते हैं उनको क्यों लेंगे सवापती का बतीजा है वो लाजुपारी का चंचा है वो आज ये सत्य नास कर दिया इंको शिकर हुआए एस्वी मैंने जेपर से मीडिया वालों को बताया हूं मेरी कहनी यह भूमाविया फिला रखाए जब तक यह चेर में नहीं अठेगा सीकर से जब तक सीकर सुद्रेगा नहीं वन्ना आं तक आं तक फिलेगा या पुलिस इस तरह हुशी है और तो से ऐस सब दो बोले और मुझे गिर इस तरह से मेरी अर्गत की है और ये अरिफ खान है सबापती का बतीजा मेरे गर के अंदर आकर कुमारे को तोड़ कर गया हूँ उसको पुलिस की रख़दान नहीं करी है ना उसको पुलिस फकर लिए कुछ भी नहीं कर लिए मेरी एफ आयार दर्ज नहीं है उस पे कारवा मुख्लिन गर्ल स्कूल नौला हुसेन गैंजी बढ़ के पास मेरा परोट है जो मेरे दादा अहमद भक्स से मेरे दादा को मिली मेरे दादा से मेरे बाब को मिली मेरे बाब से मेरे को मिली क्यों मेरी मैं अकेली हूँ इसके दोरान मेरा भतीजा मुनाफ दस-पनरा साल से कबजा करने की, हडपने की उसको लगन लग रही थी। उसमें है ना उसमें मैं 15 साल से हाई पोर्ड में केस लड़ रही हूँ यह दावधारी के लिए तो यह ना आरिफ खान जीवन्था का बतीचा चैर्मेन का उससे मिलके और कोई जुनेत खान के डोली वाले को कबजा करव कराती है नकली रजिस्टरी नकली पट्टे बना के उसको वहां कबजा करा दिये इस दोरान में मंबई से आई और वहां गई तो वहां जाके देख रही हूँ तो मेरी तो जमीन पे दिवार घर सब बने हुए मैंने वहां विरोध किया विरोध किया तो महां से 10-15 आदमी प फिर मेरे बेटा चेकीब को मार्पीट की वो कंद्रा जने ने और मार्पीट करके उसका सर्फ होड़ दिया तो फिर हम लोग को भगा दिये और में गई ठाने में हमारी एफाईयार हुई है मैंने एक दरस कराई उस पे कुछ कारवाई हो रही नहीं है वापस उल्टा हमारे पर केस बनाके ओरेना मेरे को जैल विजवा दिये यह कौन सा कानून है मुझ गरीब पर नहीं करो मुझ गरीब पर हम करो मेरा आदमी केंसर का पैसिंट है मेरे मुसल्मान भाई मेरी थोड़ी मदद करो कि मैं कौन सी आलातों से जुजर रही है